नमस्कार, मैं हूं राहुल शर्मा, आप देख रहे हैं SPN9NEWS। स्वागत है आपका हमारे इस खास प्रोग्राम में। प्रोग्राम की शुरुआत इस वक्त की बड़ी खबर से। दरअसल राजस्थान कांग्रेस में जारी सियासी संग्राम फिलहाल थमता नजर नहीं आ रहा है। खबरें हैं कि सचिन पायलट को मुख्यमंत्री बनाने पर अब बहुत ज्यादा जोर दिया जा रहा है। यहां तक कि पायलट समर्थकों ने अब खुलकर गहलोत के खिलाफ हल्ला बोल दिया है। आपको बता दें कि सचिन पायलट के समर्थकों का मानना है कि ashok gehlot की वजह से राजस्थान मंत्रिमंडल का विस्तार नहीं हो पा रहा है और राजस्थान मंत्रिमंडल के विस्तार में देरी हो रही है। सबसे बड़ी बात तो यह है कि सचिन पायलट और उनके समर्थक पार्टी आलाकमान सोनिया गांधी से ये पहले ही कह चुके हैं कि अगर पार्टी में उन्हें बड़ी जिम्मेदारियां नहीं मिलती हैं तो वो पार्टी छोड़ने को लेकर भी फैसला कर सकते हैं। हालांकि इस बीच खबरें ये भी सामने आई हैं कि बीजेपी के एक सांसद का बयान सामने आया जिसमें उन्होंने कहा कि सचिन पायलट के करीबी जो समर्थक है वो बीजेपी के संपर्क में बताए जा रहे हैं। क्या वाकई में बीजेपी के संपर्क में सचिन पायलट के समर्थक हैं? अगर ऐसा होता है तो वाकई में स्थिति अब बहुत ज्यादा उलट हो जाएगी। दरअसल पंचायत चुनाव राजस्थान में जल्दी होने वाले हैं और राजस्थान में इन पंचायत चुनाव से पहले अगर सचिन पायलट पासा बदल लेते हैं तो कांग्रेस की स्थिति बेहद ही खराब हो जाएगी। आगे आपको दिखाते हैं पूरी रिपोर्ट।
राजस्थान कांग्रेस में जारी सियासी जंग फिलहाल तो थमते नजर नहीं आ रही, लेकिन सचिन पायलट को मुख्यमंत्री बनाने की मांग अब जोर पकड़ चुकी है। आपको बता दें, सचिन पायलट के समर्थक लगातार अब ये मांग कर रहे हैं कि सचिन पायलट को मुख्यमंत्री बनाया जाए, क्योंकि सचिन पायलट पार्टी को बड़े हद तक संभाल तो सकते हैं, इसके साथ ही साथ राजस्थान की स्थिति को भी संभाल सकते हैं। दरअसल अगर देखा जाए तो सचिन पायलट और गहलोत के बीच जो जंग छिड़ी है ये किसी से छुपी नहीं है। बीते कई महीनों से सियासी लड़ाई पायलट और गहलोत के बीच दिखती नजर आ रही है, लेकिन अब ये जंग और तेज पकड़ चुकी है, क्योंकि मौजूदा समय में सचिन पायलट की राजनीतिक पकड़ जिस तरह मजबूत हुई है उसे देखकर तो गहलोत भी हैरान है। यहां तक कि गहलोत खेमे ने शांति भी बनाए रखी है, क्योंकि गहलोत खेमा ये जान चुका है कि बड़ी संख्या में विधायकों का समर्थन सचिन पायलट के साथ है। ऐसे में अगर कोई भी बयानबाजी की जाती है तो गहलोत की कुर्सी गिरना तय है और गहलोत अपनी कुर्सी बचाने के लिए इस वक्त खामोश बैठे हैं। यही वजह है कि कांग्रेस पार्टी आलाकमान सोनिया गांधी का पूरा पूरा फोकस तो सचिन पायलट पर ही है। हाल ही में सचिन पायलट पर बहुत बड़ा दांव खेलने की कोशिश सोनिया गांधी ने की थी। यही वजह है कि राजस्थान कांग्रेस के प्रभारी ajay maken भी सचिन पायलट के साथ ही दिख रहे हैं। अगर देखा जाए तो सचिन पायलट के साथ होना ये बताता है कि सोनिया और माकन ये समझ चुके हैं कि अगर पायलट की नाराजगी को बढ़ाया गया तो पायलट तो पार्टी से अलग हो जाएंगे और गहलोत की कुर्सी गिरना तय है। यही वजह है कि अब सचिन पायलट को खुश करने के लिए काफ़ी तरह से काम किया जा रहा है। यहाँ तक कि सचिन पायलट को खुश करने के लिए बड़े ऑफर भी दिए जा रहे हैं। अब देखना यह होगा कि क्या सचिन पायलट इन बड़े ऑफर को स्वीकार करते हैं या फिर वो सीधा मुख्यमंत्री की कुर्सी पर बैठने के लिए ही राजी दिखते हैं। इस बीच राजस्थान कांग्रेस में जो सियासी जंग छिड़ी हुई है, इसकी वजह से सोनिया गांधी की मुश्किलें बढ़ रही है। सोनिया नहीं चाहती कि राजस्थान कांग्रेस की जंग जो है इसी तरह आगे चलती रहे, क्योंकि आगामी समय में कई बड़े चुनाव होने वाले हैं। यूपी चुनाव के अलावा कई राज्यों में चुनाव है। ये चुनाव जीतने के लिए कांग्रेस एक और पुरजोर कोशिश तो कर रही है, लेकिन राजस्थान कांग्रेस का मसला सोनिया के गले की हड्डी की फांस बना हुआ है। अब देखना ये होगा कि सोनिया अब इस राजस्थान के मसले को किस तरह हल करती हैं।
तो देखा आपने कि किस तरह से बीजेपी के सांसद का बयान सामने आया। हालांकि अगर बात करें सचिन पायलट और ashok gehlot के बीच छिड़ी सियासी जंग को बीते काफी महीने हो चुका है। राजस्थान कांग्रेस में जो हालात इस वक्त बने हैं, ये हालात किसी से छुपे नहीं हैं। सबसे बड़ी बात तो यह है कि इसकी पूरी पूरी जानकारी पार्टी आलाकमान सोनिया गांधी को है, इसीलिए दिल्ली से बैठे-बैठे फैसले भी किए जा रहे हैं और दिल्ली से ही फरमान भी आ रहा है। हाल ही में सोनिया गांधी ने कुमारी सैलजा को ashok gehlot के घर भेजा था। कुमारी सैलजा को एक खास चिट्ठी लिखकर, अ, गहलोत के घर भेजा गया ताकि राजस्थान कांग्रेस की स्थिति सुधर जाए और राजस्थान मंत्रिमंडल में जो फेरबदल होना है उसकी भी जानकारी गहलोत को हो। इस बीच अगर देखा जाए तो जिस तरह का माहौल बन चुका है उससे साफ पता चल रहा है कि सोनिया गांधी का झुकाव भी पायलट की तरफ है। हालांकि वो बात अलग है कि अभी सोनिया गांधी खुलकर न पायलट का साथ दे पा रही और ना ही गहलोत का, लेकिन आगे देखना होगा कि राजस्थान मंत्रिमंडल का विस्तार कैसे होता है और जब राजस्थान मंत्रिमंडल का विस्तार होगा तो उसके बाद गहलोत खेमा क्या कदम उठाएगा और सचिन पायलट खेमा क्या कदम उठाता है। आज के लिए इतना ही, आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, नमस्कार।